नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, मैं आईसीडीएस वर्कर प्रभा सिंह आपका आपके अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। बाबा बदेवरा नाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। बहनों, आज की वीडियो में हम जानेंगे 20 नवंबर को आंगनबाड़ी केंद्र में होने वाली ईसीसीई गतिविधि के विषय में। आज की थीम आधारित चर्चा का विषय है आपका पसंदीदा त्यौहार, राष्ट्रीय पर्व। बहनों, हमें बच्चों से बात करनी है उनके पसंदीदा त्यौहार या राष्ट्रीय पर्व कौन से हैं, और बच्चों से ये भी बात करें कि क्यों ये त्यौहार उन्हें, जो उनके पसंदीदा त्यौहार है, उन्हें क्यों पसंद है। इस विषय पर हम बच्चों से बात करेंगे। उसके बाद आता है हमारा दूसरा चक्र, जो एक घंटे का होता है, जिसमें हमें तीन से पाँच वर्ष और पाँच से छः वर्ष के सभी बच्चों को दो भागों में अलग-अलग कर लेना है। तीन से पाँच वर्ष के बच्चों को स्वतंत्र खेल के लिए बोल देंगे और पाँच से छः वर्ष के बच्चों को हल्का भारी का ज्ञान कराना है। वस्तुओं के बीच हल्का भारी के आधार पर तुलना करके सिखाना है, जैसे कंकड़, फूल, कागज, ताला, पत्ते, चीज़ों को इकट्ठा करके एक भारी एक हल्का सामान रखकर बच्चों से पूछें कौन सा सामान हल्का है और कौन सा भारी है। उसके बाद बच्चों को स्वतंत्र खेल करने के लिए हम छोड़ देंगे। तीन से पाँच वर्ष के बच्चों को अलग क्या है तीसरा स्तर करानी है। जैसे तीन सब्जियों के कार्ड हम लें हैं लें और एक फल का। हम बच्चों से पूछेंगे इसमें अलग कौन है। इस तरह से हम सब्जी, फल या कुछ और सामान के साथ कोई एक अलग सामान रखकर बच्चों को अलग क्या है का ज्ञान करा सकते हैं। उसके बाद सभी बच्चों को इकट्ठा करेंगे अगली गतिविधि के लिए। अगली गतिविधि है हम बाजार जाएंगे, जिसमें हम बच, सारे बच्चों को गोले में बैठाएंगे और जो है कि हम बोलेंगे, बच्चों के साथ गाएंगे कि हम बाजार जाएंगे, दो टमाटर लाएंगे। बच्चे भी हमारे साथ बोलेंगे। जब हम दो बोलेंगे तो बच्चे दो का ग्रुप बनाएंगे। इसी तरह से हम बाजार जाएंगे, हम बोलते रहेंगे और तीन, चार, पाँच बैगन, टमाटर, गोभी, सब्जी का नाम, फल का नाम लेते जाएंगे और जितनी संख्या बोलेंगे बच्चे उतने का समूह बनाएंगे। फिर हम तीन से पाँच और पाँच से छः वर्ष के बच्चों को अलग-अलग बिठाएंगे। तीन से पाँच वर्ष के बच्चों से रचनात्मक कार्य ओरिगामी का कराना है, जिसमें हमें बच्चों की रचनात्मक शक्ति को बढ़ाने के लिए गतिविधि करानी है। बच्चों को मुक्त चित्रकारी करनी।
देंगे, रबड़, पेंसिल, कलर वगैरह देकर। चित्र बनाकर आप खुद और दें और बच्चे उसमें रंग भरें। चित्र बनाकर बैंगन, टमाटर या किसी फल का भी हम दे सकते हैं और जिसमें अखबार के छोटे छोटे टुकड़े भी बच्चों को देंगे, जिससे कि वो चित्र में अखबार के टुकड़े चिपकाएँगे। पाँच से छः वर्ष के बच्चों को हिंदी अक्षरों को लिखना सिखाना है। सफ़ेद कागज़ पर हम हिंदी अक्षरों को बिंदुओं के रूप में बनाकर बच्चों को, बच्चों से बिंदुओं को मिलाने के लिए बोलेंगे। इस तरह से बच्चे आसानी से अक्षरों को लिखना सीखेंगे। उसके बाद बहनों, हमारा अंतिम पीरियड है कहानी का, जिसमें हमें चीची चिड़िया की कहानी बच्चों को सुनानी है। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।